आपरेशन में अगर आपको ऐसा पता चलता है कि ये पंक के डिस्चारज प्रेशर बहुत जद़ा वेरी कर रहा है स्पोस्म, तर पंक के डिस्चारज प्रेशर फ़ाइब केजी होना चाहिए लेकिन वो कभी pressure gauge में 3 kg दिखा रहा है, कभी 6 kg दिखा रहा है, कभी 2 kg दिखा रहा है, कभी 4 kg दिखा रहा है, मतलब vary कर रहा है, बहुत ज़्यदा fluctuate कर रहा है, और pump का जो discharge का flow है, जो flow है, अगर उसमें flow meter installed है, तो flow भी vary करेगा, flow कम ज़्यदा होगा, steady flow नहीं रहेगा, और आप pump के पास में जाते हो, तो pump के पास में जाके आपको एक noise जैसा सुनता है, कि pump के पास से बहुत noise आ रहा है और vibrations हो रहा है, यह सब indications हैं कि pump cavity हो रहा है,